नमस्ते भारत, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे चेक्स वर्ल्ड। तो आज हम सीखेंगे masalapeanut बनाना। हम हमेशा शॉप से ही masalapeanut खरीद करके खाते हैं, पर पहली बार आज हम घर में बनाएंगे masalapeanut. तो वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें। अगर आपने वीडियो को अब तक like नहीं किया है, like कर दे। चैनल पे नए हैं तो subscribe भी कर दे और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे एक बाउल के अंदर मूंगफली को निकाल लेना है। यहाँ पे मैंने मोटा मूंगफली का इस्तेमाल किया है, अगर आपके पास लंबा वाला मूंगफली है तो आप उसी का इस्तेमाल करें। अब हम यहाँ पे एक बाउल लेंगे, बाउल के अंदर हम मूंगफली को निकाल लेंगे। मूंगफली को बाउल में निकालने के बाद अब हम मूंगफली के अंदर दो चम्मच Besan डालेंगे। उसके बाद हम दूसरे बाउल के अंदर सभी मसाले निकाल लेंगे। तो सबसे पहले हमें बाउल के अंदर स्वाद अनुसार नमक लेना है। थोड़ा सा हम इसके अंदर काला नमक डालेंगे। काला नमक डालने के बाद अब हम इसके अंदर आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच हम इसके अंदर जीरा डालेंगे और जीरा डालने के बाद हम इसके अंदर आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे लाल मिर्च को कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं। उसके बाद हम इसके अंदर पंद्रह से बीस काली मिर्च डालेंगे। अब हमें यहाँ पे कूटने वाला लेना है। कूटने वाले के अंदर हम सभी मसाले निकाल लेंगे। उसके बाद हम इन सभी को कूट लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे ग्राइंडिंग मशीन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सभी मसालों को कूट लेने के बाद हम मसालों को एक बाउल के अंदर निकाल लेंगे। यहाँ पे अब हमारा मसाला बन करके तैयार हो चुका है। बिल्कुल ऐसे हमें मसाला तैयार कर लेना है। अब हमें यहाँ पे मूंगफली वाला बाउल लेना है। मूंगफली बाउल के अंदर हम आधा चम्मच Chat Masala डालेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर मसाला डालेंगे जो हमने तैयार किया था। यहाँ पे हम सारा मसाला इसके अंदर डाल देंगे। सभी मसाला डालने के बाद अब हम इसके अंदर आधा चम्मच Garam Masala डालेंगे। Garam Masala डालने के बाद अब हम इसके अंदर आधा नींबू लेंगे। नींबू को हम इसके अंदर स्क्वीज कर देंगे और आप चाहे तो इसके अंदर फूड कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसके अंदर चार चम्मच पानी डालेंगे। चार चम्मच पानी डाल लेने के बाद अब हम इन सभी को हाथ का इस्तेमाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको Besan की क्वांटिटी कम लगती है तो आप इसके अंदर Besan डाल करके इन सभी को मिक्स कर लें। यहाँ पे हमें बिल्कुल बैटर को गीला नहीं रखना है, सूखा होना चाहिए। अच्छे से कोटिंग हमें peanut के ऊपर कर देना है। अब हम इसको दस मिनट रेस्ट करने देंगे। दस मिनट के बाद अब हम यहाँ पे लोहे का कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई के अंदर हम थोड़ा सा सरसों तेल निकाल लेंगे और सरसों तेल को गर्म होने देंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तब आप गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें। उसके बाद आप इसके अंदर एक एक करके peanut डालें और peanut को अच्छे से फ्राई कर लें। आप चाहे तो एक बार में भी peanut को डाल सकते हैं। Peanut डालने के बाद आप peanut को पकाएं। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे यहाँ पे peanut का कलर जो है वो चेंज होना शुरू हो चुका होगा। तब आप इसको थोड़ी देर और पकाएं। उसके बाद जैसे ही वो गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाए तब आप इसको प्लेट के अंदर निकाल लें। masalapeanut को प्लेट में निकालने के बाद अब आप masalapeanut के ऊपर थोड़ा सा Chat Masala स्प्रिंकल कर दें। उसके बाद masalapeanut को आप कोल्ड ड्रिंक के साथ सर्व करें। आपको मेरा ये recipe कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए इस वीडियो को like करें, share करें और चैनल को subscribe नहीं किया subscribe कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मैं हर दिन नए नए वीडियो लेकर के आती हूँ, तो चैनल पे बने रहे। तब तक के लिए thank you for watching.